आज है नई साल और आप लोगों को भी नई साल की मुबारकबाद। तो मैं गिरते पड़ते जल्दी जल्दी सुबह सुबह पहुँच गई मंदिर। वहाँ एक लेडीज़ ने अपना कुर्ता जला लिया तो जैसे तैसे हाथ मार मार के हमने कुर्ता उसका सही किया और घर आके बनाने शुरू किए पराठे। दही मेरा जमा नहीं था तो बस चटनी से ही मुझे वो पराठे खाने पड़े। अचानक इन्हें अपने घर की याद आ गई तो इन्होंने कहा, बस तैयार भी नहीं होना है और घर चलना है। और मुझे याद आ रही है अपने मम्मी पापा की तो हम लोग निकल दिए हैं अपने गाँव और ये पहुँच गई हैं घर। यहाँ पर चल रहा था ढेर सारा काम प्लास्टर हो रहा था तो बस बस उन लोगों के लिए खाना वाना बना था। देखिए कितने बड़े बड़े पतीलों में ऐसा लग रहा था जैसे इसी में डुबकी लगा लेंगे हम लोग। और ये खरगोश पला हुआ तो बहुत सुंदर लग रहा था। हम लोगों ने बैठकर खूब सारी गप्पे लड़ाई वहाँ पर। और खरगोश को देखकर लग रहा था उसे बहुत ज़्यादा सर्दी लग रही है तो मैं उसके दादाजी ने आकर उसके ऊपर बढ़िया सी एक तिरपाल डाल दी जिससे उसे सर्दी लगनी कम हो गई क्योंकि बहुत ज़्यादा सर्दी थी और काफ़ी लोग बैठकर खाना वाना खा रहे थे क्योंकि ढेर सारा खाना बना हुआ था और होने लगी हम लोगों की विदाई। तो सिद्धि ने कहा, चलो भाई दादी के गले मिल लेते हैं, कब के बिछड़े हुए हम आज यहाँ कहाँ आकर मिले। और बस गले मिलकर हम लोग विदा होकर चल दिए हैं। बहुत दिनों बाद मिली थी सिद्धि अपनी दादी से, इसीलिए दादी भी इमोशनल हो रहे थे। और फिर हमने खाए यहाँ के फ़ेमस भुने हुए आलू जो बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं, जो आपको कहीं भी नहीं मिलने वाले हैं। हमारे इधर ही आने पर मिलेंगे तो आ जाइए हमारे इधर गाँव की तरफ़ और खाइए बढ़िया मज़ेदार चटनी वाले आलू जो हरी चटनी के साथ मिलते हैं। एंजॉय कीजिए। वहाँ से खरीदे हमने गुलाब जामुन जो बहुत ही फ़ेमस हैं और इतना ज़्यादा कोहरा था।